नमस्कार, मैं हूं कनुप्रिया सत्तन और आप देख रहे हैं लाइव टीवी समाचार आए नज़र डालते हैं आँचकी कुछ खास कब्रो बेसल जिला सुपर्वाइजर इंचार्ज के ओचक निरिक्षन में गंदगी मिलने पर लगाई फटकार हुई सफाई माकी उन्नाओ 29 बटे 11 वेद्योत उपकेंद्र माकी पावर हाउस में कारीरत संवेदा कर्मिचारियों को गंदगी मिलने पर लगाई चमकर फटकार वदिय सक्त से सक्त निर्देशन जिला सुपर्वाइजर आशीश सैनी अपने विभागिये कारियों के चलते पहुँचे और चक माकी पावर हाउस में चारों तरफ पड़ी गंदगी को देख कर इस पर माकी पावर हाउस इंचार्ज आकार्श सिंग सेंगर के साथ समस्त संवेदा कर्मिचारियों को जम कर फटकार लगाई वदी इस सक्त से सक्त निर्देश यदि समय से कोई भी समिधा कर्मिचारी जिवटी नहीं पहुचता है एवम अपने कारियों के प्रती लापर वाही करता है तो उसे अवर्श ही दंडित किया जाएगा वैसे वहीं पर प्रशन साब भी की कि माखी पावर हाउस का कारे जिली में सबसे अच्छा एवम सक्रियता से किया जा रहा है इसको लेकर आज बड़ी ही सक्रियता के साथ सफाई की गई और सक्रियता से अपने दायत्वों का निर्वहन करना है जिस से माननी उर्जा मंत्री केस अपनी स्ताकार हो सकें इस अफसर पर उपस्तेत मुख्य रूप से बेसिल सिला इंचार्ज आशीश सैनी सौरब सैनी पावर हाउस इंचार्ज आकाश सेंग सेंगर शिवम सेंगर यूगेंद्र नितिन कुश्वाहा राजेंद्र कुमार एवं समस्त स्टाफ मौजोद रह लाइव टीवी समाचार से सिला वियरो नेमिश विश्व कर्मा की खास रूपर्ट अब इनके लिए बस इतना ही बाकी खबरों का सिलसिला लगातार रहेगा जारी अगर आप रहना चुमाते हर वक्त अब्रेट देखते रहिए लाइव टीवी समाचार